नमस्कार आप सभी को। इस सेशन में हम IBPS PO pre exam के लास्ट थ्री इयर्स के number series क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो कि 2024 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि डेटा जो है चेंज होता रहता है, लेकिन जो लॉजिक है, जो पैटर्न्स है, वो रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम 2023 के सवाल लेंगे, फिर 22 के और फिर 21 के। तो जैसे कि ये सवाल है, और हर सवाल को करने का तरीका ये है कि आप वीडियो को पॉज कीजिएगा, पहले खुद से ट्राई कीजिएगा, फिर सॉल्यूशन देखिएगा। तो जैसे ये सवाल हम देखें तो 20 और 32 में जो डिफरेंस है, 20 और 32 में डिफरेंस है 12 का, ठीक है, यहाँ डिफरेंस है 12, राइट। 32 और 47 में डिफरेंस है 15 का, राइट। 47 57 में 10 का डिफरेंस है, और इन दोनों में कितने का डिफरेंस है, 17 का, राइट, यस। अब इनमें कोई पैटर्न मुझे नहीं देखा, तो मैं इनमें डबल डिफरेंस चेक करता हूं, इन दोनों में भी डिफरेंस चेक करता हूं। थ्री का डिफरेंस है प्लस थ्री, यहां क्या हुआ माइनस फाइव, यहां क्या हुआ प्लस सेवन, राइट। तो अब इसके बाद देखो दो पॉसिबिलिटी बनती है, थ्री फाइव सेवन, ये कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स भी हैं और कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स भी हैं, राइट। तो अगर मैं यहाँ पर ऑड नंबर्स लेकर चलता हूं तो यहाँ पर आएगा nine minus nine, seventeen minus nine अगर होगा तो कितना होगा एट, राइट। तो यहाँ एट आएगा, और अगर मैं इसमें एट ऐड करूंगा तो यहाँ पर एट्टी टू आएगा, जो कि ऑप्शंस में ही नहीं है, राइट। तो इसका मतलब ऑड नंबर वाला लॉजिक यहाँ पर नहीं चलेगा, तो यहाँ कौन सा लॉजिक चलेगा, प्राइम वाला, ठीक है। तो सेवन के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है इलेवन, तो माइनस इलेवन यहाँ से किया, यहाँ से माइनस इलेवन करेंगे तो कितना बचेगा सिक्स, और अगर मैं इसमें सिक्स जोड़ दूंगा तो आंसर मेरा एट्टी आएगा, राइट, जो कि ऑप्शन में है। तो option E is correct answer. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल आप देखो, थर्टी टू, फोर्टी, फिफ्टी थ्री, तो डेफिनेटली ये जो टर्म्स हैं वो पास पास हैं, तो मैं डिफरेंस ही चेक करता हूँ। तो अगर मैं यहाँ डिफरेंस देखता हूँ तो आठ का डिफरेंस है, यहाँ डिफरेंस है तेरह का, यहाँ डिफरेंस कितने का है तेईस का, ट्वेंटी थ्री, ये नहीं पता, ये नहीं पता, ठीक है। चलो अब यहाँ अगर हम देखें तो पांच का डिफरेंस है, ये कितने का डिफरेंस है, दस का डिफरेंस है। अब इसके आगे भी दो पॉसिबिलिटी बन सकती हैं, एक कि पांच दस पंद्रह बीस हो, और दूसरा पांच दस, पांच का डबल दस, दस का डबल बीस और बीस का डबल चालीस हो, राइट। तो सबसे पहले मैं पंद्रह और बीस वाली पॉसिबिलिटी चेक करके देखता हूं, है ना, सारी चीजें इस टर्म पर डिपेंड कर रही हैं कि ये मैच करेगा कि नहीं। तो पांच दस पंद्रह और यहाँ आया बीस, ठीक है। तो तेईस प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा यहाँ पर थर्टी एट, और थर्टी एट प्लस ट्वेंटी हो गया फिफ्टी एट, राइट। अगर मैं यहाँ पर थर्टी एट ऐड करता हूँ तो this is four, one one four आएगा, और अगर वन वन फोर में फिफ्टी एट ऐड किया जाए तो क्या ये बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है, यानी कि one one four is right answer, ठीक है। पांच दस पंद्रह बीस करेक्ट था। अगर इससे नहीं मैच करता वन सेवेंटी टू तो फिर हमें पांच दस बीस और चालीस उस तरीके से जाना पड़ता। आगे बढ़ेंगे, Okay, 40, 66, 116 and 198। तो डिफरेंस अगर यहाँ देखा जाए तो यहाँ कितने का डिफरेंस है, 26 का डिफरेंस है। यहाँ कितने का डिफरेंस है, 50 का डिफरेंस है। यहाँ कितने का डिफरेंस है, this is 2 and this is 8, 82 का डिफरेंस है and this is equal to 120 plus 2, 122 का डिफरेंस है, राइट। तो ये अगर आप नंबर्स को ध्यान से देखें तो सारे नंबर्स परफेक्ट स्क्वायर्स के आसपास है। ये नंबर 5 स्क्वायर प्लस 1 है, राइट, ये नंबर 7 स्क्वायर प्लस 1 है, ये नंबर 9 स्क्वायर प्लस 1 है और ये नंबर 11 स्क्वायर प्लस 1 है। तो 5 7 9 11 कॉन्सेक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं, तो नेक्स्ट ऑड नंबर है 13 स्क्वायर प्लस 1 यानी 170 मैं यहाँ पर ऐड करूंगा तो आंसर आएगा 490। Yes, 490 is correct answer, option B. Yes, clear है। अगला सवाल देखें, 80 then blank then 117, इन दोनों को अगर मैंने यहां डिफरेंस देखा तो कितना आया 51, यहां पर डिफरेंस देखा तो कितना आया 103, यहां डिफरेंस देखा तो कितना आया 207, राइट, 207। अगर आप इनको ध्यान से देखो तो 51 के डबल के आसपास है ये नंबर, राइट, 51 के डबल के आसपास है ये नंबर। तो 51 का डबल होता है 102, 102 प्लस 1 103, इसके डबल 206, 206 प्लस 1 207, राइट। तो यहां पर भी डबल प्लस 1 आना चाहिए। उल्टा जाना है तो पहले माइनस वन कर दो फिर हाफ कर दो, इसका माइनस वन किया 50, 50 का हाफ 25। यहां से भी उल्टा जाना है तो क्या करेंगे, माइनस वन करेंगे तो 24 का आधा 12, तो 12 अगर इसमें ऐड करेंगे तो ये आंसर आएगा 92, right, right, 92 is correct answer, option D. ठीक है, चलो अगला सवाल देखो, आ, 161, 228, 299, सो टर्म्स पास पास ही हैं तो डिफरेंस देखते हैं। अगर यहाँ डिफरेंस देखें तो कितने का है, 67 का डिफरेंस है। ये डिफरेंस कितने का है, दिस इज 1 एंड 7, 71 का डिफरेंस है। ये डिफरेंस कितने का है, uh, 173 आई थिंक, यस 173 का डिफरेंस है, नो नो 73 का डिफरेंस है, ओनली 73 का डिफरेंस है। अगर इसको देखेंगे तो ये जो डिफरेंस है वो कितने का है, 11 माइनस 2 यानी कि 9 एंड दिस इज 7, 79 का डिफरेंस है। अगर आप इन नंबर्स को गौर से देखें तो सारे के सारे नंबर्स आपको कैसे नंबर दिखाई दे रहे हैं, कॉन्सेक्यूटिव प्राइम नंबर्स आपको यहाँ पर नजर आ रहे होंगे। तो 67 से पहले कौन सा प्राइम नंबर आता है, 61 आता है, तो इसमें 61 माइनस किया तो आंसर आ गया मेरे पास 100, ऑप्शन ए। डन, यस, ठीक। चलिए अगला सवाल देखते हैं, 550 10 3 1.2, बड़ा प्यारा सा सवाल है, है ना, छोटा सा सवाल है लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। देखो 500 अगर आप ऐसे करोगे सर इसका ये वन टेंथ है, एक बटा दस कर दिया, यहाँ पर एक बटा पांच कर दिया, तो यहाँ पर आपको कोई रिलेशन नहीं मिलेगा, तीन बटा दस मिलेगा, तो ये आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे इनको, one by ten, one by five, one by three, कोई रिलेशन यहाँ पर आपको नहीं दिखेगा, है ना, तो फिर आप परेशान होते रहोगे। तो आप ऐसे देखो कि सारे इंटीजर आ रहे हैं, उसके बाद एक पॉइंट में नंबर आ रहा है, डेसिमल आ रहा है। दैट सिंपली मींस कि कहीं ना कहीं डेसिमल से मल्टीप्लाई हो रहा है, तभी इतने सारे इंटीजर आने के बाद एक डेसिमल आ रहा है, क्योंकि सिर्फ डिफरेंस से तो ये चीज पॉसिबल नहीं है, मल्टीप्लाई होना चाहिए वो भी किसी डेसिमल से। तो इसको किस डेसिमल से मल्टीप्लाई करूं कि 50 आ जाए, तो पॉइंट वन यानी इसका दस परसेंट है। ये अगर इसको इसकी बात करें तो वन फिफ्थ, वन फिफ्थ मतलब पॉइंट टू, बीस परसेंट इसका। फिर ये इसका पॉइंट थ्री टाइम्स है, तीस परसेंट, ये इसका चालीस परसेंट यानी पॉइंट फोर, और फिर नेक्स्ट आना चाहिए इसका पचास परसेंट यानी पॉइंट फाइव, यानी इसका पचास परसेंट होगा जीरो पॉइंट सिक्स। तो आंसर इज ऑप्शन सी। इस तरीके से करना था। आगे अगर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन 2 6 12 20 30, तो if you look at the difference, difference is 4 6 8 10, बड़ा आसान सवाल है। 4 6 8 10, तो नेक्स्ट डिफरेंस आना चाहिए 12, 12 ऐड करेंगे तो 42 आएगा, है ना। देखो पांच अगर क्वेश्चन आते हैं number series के तो उसमें से आप ये मानकर चलो कि दो या तीन क्वेश्चन आसान होंगे, बाकी दो थोड़े से ट्रिकी होंगे। आगे बढ़े, 24 49 blank 219 388 6 7 7। सो अगर यहाँ हम डिफरेंस देखें तो कितने का डिफरेंस है, 25 का डिफरेंस है। ये नहीं पता, ये नहीं पता। अगर ये डिफरेंस देखा जाए तो कितने का डिफरेंस है, this is 1 and 88 minus 19 is 69। इन दोनों में डिफरेंस देखा जाए तो कितने का डिफरेंस है, इसमें 300 ऐड करोगे तो 688, फिर 11 घटा दो तो 300 माइनस 11 289। So if you look at this, this is 17 square, this is 13 square and this is what 5 square. अच्छा 17 से पहले 13 आया, मतलब कि कॉन्सेक्यूटिव प्राइम नंबर्स हैं। 5 के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है 7 और उसके बाद आता है 11, और 11 के बाद तो 13 आ ही रहा है। सो 7 स्क्वायर इज व्हाट 49 और 11 स्क्वायर 121, तो 49 प्लस 49 98। एक बार जल्दी से क्रॉस चेक इसको कर लेंगे, इसमें 121 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यस 219 आएगा। सो 98 is correct, option A. Done. Next 48 55 76, अगर हम यहाँ पर डिफरेंस देखें तो 7 का डिफरेंस है, यहाँ डिफरेंस कितने का है, 21 का डिफरेंस है, ये नहीं पता, ये नहीं पता, और यहाँ डिफरेंस देखेंगे तो 63 का डिफरेंस है। So if you look at these differences carefully, all are multiples of 7। तो ये नंबर 7 का 1 टाइम है, ये नंबर 7 का 3 टाइम्स है और ये नंबर 7 का 9 टाइम्स है। अच्छा 1 3 आया, 9 आया, मतलब ऑड नंबर आ रहे हैं, तो बीच में क्या बचा, 5 बचा, 7 बचा। तो 7 का 5 टाइम्स 35, 7 का 7 टाइम्स 49, तो यहाँ पर 35 ऐड करोगे कितना आएगा, 111, तो आंसर हो गया 111, ऑप्शन सी। डन। यस।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 15, 16.5, 19.5, 24, टर्म्स पास पास हैं तो मल्टीप्लिकेशन से नहीं जाऊंगा मैं, डिफरेंस ही देखता हूं। यहाँ पर डिफरेंस इज 1.5, यहाँ डिफरेंस कितना है, थ्री का डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितना है 4.5 का डिफरेंस है। तो आप ये देखो कि 15 का टेबल चल रहा है, 1.5 का डबल 3, 1.5 का 3 टाइम्स, देन 1.5 का 4 टाइम्स कितना होता है 6, 6 ऐड कर देंगे आंसर आ जाएगा 30, ठीक है। फिर 1.5 इंटू फाइव सेवन पॉइंट फाइव आप ऐड करोगे 37.5 आ जाएगा। नेक्स्ट 2 6 30 210, क्लियर दिखाई दे रहा है, 2 का ये 3 टाइम्स है, 6 का ये 5 टाइम्स है, 30 का ये 7 टाइम्स है। सो 3 5 7 के बाद क्या आना चाहिए? अब आप सोचो कि यहाँ पर भी दो रास्ते हैं, ऑड नंबर्स भी हो सकते हैं, प्राइम नंबर्स भी हो सकते हैं। अगर आप प्राइम लोगे जिसके चांसेस यूजुअली ज्यादा होते हैं, तो 3 5 7 के बाद 11 आएगा और फिर यहाँ 13 आएगा, ये प्राइम नंबर आएंगे। अब इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप यूनिट डिजिट को चेक करो। देखो ये नंबर अगर मुझे चेक करना है तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, 3 इंटू वन इंटू जीरो यानी कि 0 आ जाएगी, और उसके बाद क्या आएगा, 3 इंटू वन थ्री इंटू वन थ्री आएगा, लेकिन यहाँ तो 9 आ रहा है। सो दैट्स वाई ये लॉजिक करेक्ट नहीं है। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पर, ऑड नंबर चाहिए। तो अगर मैं ऑड नंबर लेता हूं तो यहाँ 9 आएगा और यहाँ 11 आएगा। अगर इसको 9 से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया, 1890, ठीक है, 1890 इंटू इलेवन डेफिनेटली यहाँ पर 9 में एंड होगा, ठीक है। तो 1890 आपको ऑप्शन में भी दिखाई दे रहा होगा, yes option A is correct. अगला सवाल देखिए, 8 12 30 105 ब्लैंक 2698.75, मतलब पॉइंट आ गया। इंटीजर चलते जा रहे थे और अचानक से पॉइंट आ गया, दैट मींस कि मल्टीप्लिकेशन विद सम फ्रैक्शन। 8 का ये 1.5 टाइम्स है, यस दिखाई दे रहा है आपको। ये इसका 12 का डबल 24 और 12 का आधा 6 और 24 प्लस 6 30, मतलब 2.5 टाइम्स है, यानी 2 टाइम्स प्लस हाफ टाइम्स। इसको देखेंगे तो इसका 3 एंड हाफ टाइम्स 3.5, तो यहाँ क्या आएगा 4.5 टाइम्स, राइट, यहाँ पर आएगा 4.5 टाइम्स। 4.5 टाइम्स का करेंगे, पहले इसका 4 गुना किया 420, फिर 0.5 टाइम्स मतलब इसका आधा कर दिया 52.5, इनको ऐड किया तो कितना आएगा 472.5, राइट, 472.5 यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, 9 19 39 डिफरेंस अगर देखें, या इनफैक्ट वैसे देख लो 9 का डबल 18 plus 1 19, 19 into two thirty eight plus 1 39, 39 into two seventy eight plus 1 79, 79 into two one fifty eight plus 1 159, तो यहां पर आंसर आएगा 159, ऑप्शन डी। बड़ा आसान सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 580, 557, 528 टर्म्स पास पास हैं, डिफरेंस देखते हैं तो यहाँ डिफरेंस कितना कितने का है, 23 का, 23 माइनस हुआ, यहाँ क्या माइनस हुआ, इन दोनों का डिफरेंस देखें तो 29 का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ डिफरेंस अगर देखा जाए तो कितने का डिफरेंस है, यहाँ भी कुछ माइनस हुआ है, 28 प्लस 3 31 माइनस हुआ है। ये सारे के सारे कैसे नंबर हैं, कॉन्सेक्यूटिव प्राइम नंबर्स हैं, राइट। तो नेक्स्ट प्राइम नंबर 31 के बाद कौन सा आता है, 37 आता है। 37 इसमें से माइनस करोगे तो आंसर आ जाएगा 460। यस, ऑप्शन ई डन। अगला देखो 81, 72, 136, 111। 81 और 72 में कितने का डिफरेंस है, नाइन का डिफरेंस है। इन दोनों में कितने का डिफरेंस है, आ, यहाँ माइनस हुआ, यहाँ क्या हुआ है, प्लस हुआ है। प्लस कितना हुआ है, this is 4, this is 6, 64। यहाँ क्या हुआ है, माइनस ट्वेंटी फाइव। तो अगर हम इन नंबर्स को ध्यान से देखें तो ये नंबर तीन का स्क्वायर है, ये नंबर चार का क्यूब है, ये नंबर पांच का स्क्वायर है। तो नेक्स्ट क्या आना चाहिए, छह का क्यूब आना चाहिए और नेक्स्ट आना चाहिए सात का स्क्वायर। छह का क्यूब कितना होता है, दो सौ सोलह, तो प्लस टू वन सिक्स और नेक्स्ट आना चाहिए माइनस फोर्टी नाइन, तो प्लस टू वन सिक्स करेंगे इसमें तो कितना आ जाएगा, three two seven, three twenty seven, right. Three twenty seven is correct answer, that means option D. Clear है। ये थे सारे पिछले तीन साल के number series के सवाल। एक सवाल आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर सभी को कमेंट करके बताना है। तो एक क्विक सेशन था, सारे के सारे number series के जो तीन साल के सवाल पूछे गए हैं उनका रिवीजन करने के लिए, है ना। तो आपको इन सवालों को सॉल्व करके कॉन्फिडेंस तो आया होगा कि यस सर सवाल तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, मॉडरेट लेवल है, हम इनको आराम से पेपर में कर सकते हैं। ठंडे दिमाग से सोचना है, आप आराम से पांच में से तीन से चार सवाल तो बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको नेक्स्ट सेशन चाहिए IBPS PO pre में प्रीवियस ईयर पूछे गए अप्रोक्सीमेशन या क्वाड्रेटिक या केसलेट डीआई या डीआई का, तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा टॉपिक आप अगला चाहते हैं, right. Thank you so much.